Hello everyone, I am Ruby and welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो गाइज आज ना मुझे कॉलेज गोइंग गर्ल की तरफ से Cake का Order आया है और उन्होंने मुझे दो कलर को यूज करने के लिए बोला है कि आंटी ये दो कलर कॉम्बिनेशन में मेरे केक में बनाइएगा। तो मैंने पूछा इसका कोई स्पेसिफिक रीजन है क्या, तो बोली मेरा बर्थडे है और मैं यही दो कलर की dress पहन रही हूँ, तो मैं चाहती हूँ मेरे कलर में भी ये दोनों शेड्स आए। आजकल बहुत सारे ऐसे कस्टमर्स फ्रेंड्स डिमांड करते हैं, कोई शेड का बता देता है, कोई कलर बता देता है, कोई थीम पे बता देता है, कोई ओकेजन का बता देता है कि भाई ये ओकेजन है आप इस पे एक केक बना दीजिए। तो हमें बनाने भी पड़ते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि अगर वो ऐसे केक्स लेके बेकरी में जाएंगे तो शायद उन्हें ना मिलेंगे, और अगर मिल भी गए तो बहुत महंगे मिलेंगे। तो वो क्योंकि मेरे पास आए हैं तो मुझे अब अपना एक चैलेंज समझ के लेना है कि कम बजट में मुझे ये केक भी बनाना है, क्योंकि उन्होंने मुझे बोला है कि आंटी थोड़ा ठीक ठाक रेट का बना दीजिएगा। तो आज मैं उन दोनों जो कलर उन्होंने बोले हैं वो यूज करके आधा केजी का केक बनाऊंगी और बजट में ही बनाऊंगी। और फ्रेंड्स उसको बनाने के लिए ना मैं ये क्रस्ट एंड क्रम का जो प्रीमिक्स है जो मैं अभी अभी लेकर के आई थी ये यूज करूंगी और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आ रहा है। मैंने दो तीन केक बना करके दिए हैं और बहुत अच्छा है, मतलब लोगों को अच्छा लग रहा है। तो आज इसी को यूज करके मैं केक बनाऊंगी और डिजाइनिंग सिंपल ही रखूंगी जो दो उन्होंने कलर दिए। और ना ये नूर का आर इलेवन नोजल है, इसको यूज करके ना एक बहुत ही अलग तरीके का आपको फ्लावर भी बनाना सिखाऊंगी। रोज नहीं होगा बट बहुत ही सुंदर आपको लगेगा। तो सारी डिटेल प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं केक को बनाना। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने डेढ़ कप प्रीमिक्स को यूज करके इसके अंदर पिस्ता इमल्शन डाल करके केक स्पॉन्ज रेडी किया है और इसका डिटेल मेथड आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं और बहुत ही बढ़िया कलर से आपका ये देखिए केक स्पॉन्ज रेडी होगा। अब ऊपर की इसमें से एक टॉप लेयर पतली सी रिमूव कर देंगे, थोड़ी डोम शेप है इसलिए मैं हल्की मोटी ले रही हूँ और इसको केक की लेयर में ही फिट कर लूंगी और बाकी के केक की मैं तीन लेयर पतली पतली कट कर लेती हूँ। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, मार्केट के प्रीमिक्स से भी आप बहुत ही बढ़िया स्पॉन्ज रेडी कर सकते हैं और इमल्शन डालने से कलर और फ्लेवर इसमें दोनों ही आ गए हैं। अब तीनों की मैं लेयरिंग करके आइसिंग कर लूंगी। और फ्रेंड्स यहाँ पर ना देखिए मैंने ये पिंक से मिलती हुई शेड से इसकी आइसिंग की है और इस शेड को मैंने बनाने के लिए पिंक और बरगंडी कलर को मिक्स किया था फ्रेंड्स, क्योंकि जैसा मैंने बताया उसकी dress में कुछ यही शेड था, तो इसको बनाने के लिए पिंक अगर प्लेन डालती तो वो आ नहीं रहा था, तो इसीलिए मैंने बरगंडी शेड भी डाला। और यहाँ पर देखिए ब्रश की मदद से मैंने पैटर्न बनाया। अब यहाँ पर जो दूसरा कलर है ना फ्रेंड्स वो है चैलेंजिंग, ये है ऑलिव शेड और इसको बनाने के लिए मैंने ग्रीन के अंदर येलो और थोड़ा सा पिंक भी कलर ऐड किया, तब जाके ये मेरा ऑलिव शेड बनाया। और अगर आप इसका डिटेल मेथड देखना चाहते हैं तो वो भी मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है।
तो यहाँ पर दोनों ही शेड मेरे रेडी हो गए हैं। अब मैंने लिया है फ्रेंड्स ये स्टील का एक ग्लास और इसकी मदद से ना मैं ये सेमी सर्कल वाले निशान बनाऊँगी केक के ऊपर। तो पहले मैंने एक निशान बनाया, ठीक उसके सामने दूसरा निशान बनाया और ऐसे ही साइड में भी दो निशान बना दिए, इससे ना सिमेट्री बनेगी। और अब जो गैप्स बचा है ना वहाँ पर भी एक एक निशान और लगा देंगे। ये देखिए, तो पूरे केक में बिल्कुल बराबर की दूरी पर निशान बन गए हैं। अब जो मैंने ये ऑलिव शेड की क्रीम बनाई है ना, इसको पाइपिंग बैग में भर करके छोटे से छेक को मैंने कट किया है और जो हमने ये मार्क्स बनाए हैं ना, इनके अंदर बस जिगजैग जिगजैग करके मैं भरती जा रही हूँ। ये देखिए, तो फ्रेंड्स मैं जो ट्राई कर रही हूँ ना, वो उसकी dress को मिलता जुलता डिजाइन बना रही हूँ। उसका एक ऐसे ही हल्का सा गाउन सा था और उसमें नीचे की तरफ ये मुझे डिजाइनिंग मिली, तो बस वही डिजाइनिंग मैं अपने ये कट्स में कर रही हूँ। ये देखिए, और इसमें बहुत ज्यादा टाइम भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, कोई नोजल भी नहीं चाहिए, जस्ट सिंपल आपको ऐसे ऐसे करना है। ये देखिए, और इसको करने के बाद ना इसके अंदर एक बॉर्डर भी देंगे सो that ये थोड़ा सा उभर करके आए। तो सेम इसी पाइपिंग बैग से पर्ल वाला बॉर्डर बना दूँगी मैं पहले तो केक के चारों तरफ, और फिर जो ये हमने सेमी सर्कल के निशान बनाए हैं ना, इन पर भी। ये देखिए, ये देखिए अब थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगने लगा है ना, और ऐसे ही मैं इधर भी पर्ल वाला बॉर्डर बना दूँगी। ये देखिए, तो मैं एग्जैक्टली पूरी कोशिश कर रही हूँ फ्रेंड्स उसकी dress को मैच करता हुआ केक बनाने की। उन्होंने तो मुझे कलर ही बोला था, बट मैं उसकी जो डिजाइन है ना dress में, वो भी ट्राई कर रही हूँ अपने केक पर लाने की। ये देखिए, और अब इसी कलर की क्रीम से ना नीचे बॉर्डर बना देंगे। और मेरी क्रीम यहाँ हल्की हल्की मेल्ट हो गई है, बट पर्ल वाले बॉर्डर में वो चल जाएगी, तो मैं फटाफट से कर देती हूँ because इसमें दो कलर के शेड डाले हैं ना, तो क्रीम का टेक्सचर थोड़ा लूज हो गया है। अगर मेरे पास टाइम होता तो मैं इसे फ्रिज में जरूर रखती, तो अभी तो मैंने कर दिया है काम क्योंकि ठीक ही लग रहा है। अब मैंने व्हाइट कलर की क्रीम ली है फ्रेंड्स और लिया है नूर का आर इलेवन नोजल और फ्लावर नेल, और इसके ऊपर ना एक फ्लावर बनाएँगे। तो उसके लिए पहले तो मैं बेस बना रही हूँ। ये देखिए, सिंपल सा बेस बनाना है आपको, थोड़ा सा कॉनिकल शेप का। और अब एक कॉनिकल बट बनाने के बाद मैं चार पत्तियाँ बनाऊँगी इसके चारों तरफ, ये देखिए। और अब हम क्या करेंगे, ये जो चार पत्तियाँ हैं ना, इन्हीं को फॉलो करते हुए दूसरी पत्तियाँ बनाएँगे। तो जहाँ पहली पत्ती बनाई थी वहीं पर ही दूसरी, इसी तरीके से, ये देखिए। तो फिर से चार ही पत्तियाँ बनाएँगे, ये देखिए। तो अलग तरीके का रोज आपका बनेगा। फिर से एक बार और बनाएँगे। तो जितना बड़ा आपको बनाना हो आप ये प्रोसेस रिपीट कर सकते हैं। तो लगभग तीन बार मैंने बनाया है, थोड़ा सा मुझे छोटा लग रहा है तो एक बार मैं और पेटल बना देती हूँ। जैसे जैसे बाहर आ रहे हैं ना, पेटल का साइज थोड़ा थोड़ा बड़ा होता जा रहा है, ये देखिए। तो ये फ्लावर पूरा रेडी हो गया है और ये रोज से बिल्कुल अलग लग रहा है। और बीच में ना मैं थोड़ा सा क्रीम रख देती हूँ और उसके ऊपर इस फ्लावर को सीजर की मदद से प्लेस करूँगी। ये देखिए, मैंने व्हाइट थोड़ा सा कलर यूज कर लिया है। उन्होंने तो मुझे पिंक और ऑलिव शेड ही बोला था, बट ये बहुत सुंदर लग रहा है। अब ना जो ग्रीन कलर मेरी बची थी ना फ्रेंड्स, उसमें ही मैंने व्हाइट कलर मिला दिया, तो ये थोड़ा सा हल्का ग्रीन कलर का शेड बन गया। और इसमें मैंने we cut दिया है पाइपिंग बैग में और इसके चारों तरफ ना मैं पत्ते बना दूँगी। तो और कुछ भी डेकोरेशन फ्रेंड्स मैं इसमें नहीं करूँगी क्योंकि बजट का केक है, बस dress और कलर को मैंने फॉलो करके सिंपल सा लेकिन बहुत ही अट्रैक्टिव सा केक बना दिया है। ये देखिए, और इसके ऊपर आप चाहें तो कोई सिल्वर बॉल्स या टैग्स वगैरह लगा सकते हैं, बट मैं इस पर कुछ नहीं लगा रही हूँ क्योंकि उसने मुझे मना किया था। और ये हमारा केक बिल्कुल बन करके रेडी है। तो उन्होंने मुझे दो शेड दिए थे, मैंने दोनों को ही यूज़ करके सुंदर सा और बहुत ही प्यारा सा ये केक बनाया फ्रेंड्स। और ये वाकई में बहुत अच्छा लग रहा है। अभी इसको बनने के बाद ना मैं फ्रिज में रखूंगी 10 से 15 मिनट के लिए। तो जो बॉर्डर पे हल्का सा मेल्टेड पार्ट आपको दिख रहा है ना, वो वहीं सेट हो जाएगा और बिल्कुल हमारा केक जो है वो रेडी है। ये देखिए, तो लग रहा है ना एकदम अलग सा कॉम्बिनेशन वाला केक। आप इस कलर कॉम्बिनेशन को ट्राई जरूर कीजिएगा। पिंक की ये शेड मैंने पिंक और बरगंडी डाल करके मिला बनाई है और ग्रीन की शेड को मैंने ग्रीन और येलो कलर और हल्का सा पिंक कलर की क्रीम को लेकर के बनाया। अगर आप इसका भी डिटेल मेथड देखना चाहते हैं तो मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में लिख करके, मैं आपको शेड्स भी बनाना जरूर सिखाऊंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स देखिए, उन्होंने मुझे पिंक और ग्रीन मेहंदी का कोई शेड था, वो कलर का शेड का अपना dress का फोटो भेजा था, तो मैंने उन्हीं को यूज करके उनका केक बना दिया। और फोटो जब भेजी उसको बहुत अच्छा लगा, बोली आंटी ये तो पूरा मेरे dress से मैच हो रहा है, क्योंकि पिंक कलर डालती ना फ्रेंड्स तो पिंक शेड आता नहीं, तो मैंने पिंक के अंदर बरगंडी भी डाला तब जाके उसका वो शेड बना। और ग्रीन में मैंने थोड़ा सा येलो थोड़ा सा पिंक मिला करके वो ऑलिव सी शेड जो थी उसकी dress में वो मिला करके बनाया। तो कभी कभी ना कलर्स को दो चार को मिक्स करके भी हमें आ, बनाने पड़ते हैं शेड्स। तो मैंने तो उन्होंने जो दो शेड्स दिए थे उनको यूज करके एक केक बना दिया। अगर आप पे भी ऐसे ही कोई ऑर्डर आते हैं ना कि कलर ये वाला यूज करके बनाइए, तो आप अपनी सूझबूझ को यूज करके दो तीन कलर का कॉम्बिनेशन करके भी शेड बना सकते हैं। बट हाँ, पहले थोड़ी सी क्रीम में मिलाकर देखिएगा कि वो शेड आ रहा है कि नहीं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये आधा केजी का केक मेरा बन गया और मैंने इसे फोर हंड्रेड रुपीज में सेल किया, क्योंकि उन्होंने बोला भी था कि बजट में बना दीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए आप भी अपना कोई भी केक लो बजट में उनकी चॉइस के अनुसार भी बना सकते हैं। और इससे कुछ नहीं है फ्रेंड्स, आपके कस्टमर बढ़ेंगे, केक का टेस्ट तो आपका अच्छा है ही, तो लोगों तक आपका जो केक का टेस्ट है वो पहुंचेगा। वहां जहाँ बर्थडे में भी केक जा रहा है उस बर्थडे में कितने लोग आएंगे, वो उनसे पूछेंगे कि भाई वाह तुम्हारे कलर कॉम्बिनेशन, मतलब कुछ अलग सा ही केक लग रहा है, नॉर्मल हैप्पी बर्थडे वाला केक नहीं लग रहा। तो इस तरीके से आप अपनी पब्लिसिटी भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो, आज की मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को फ्रेंड्स लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। और यूट्यूब से रिलेटेड अगर आप और जानकारी लेना चाहते हैं, मेरे डेली के व्लॉग्स देखना चाहते हैं कि मैं कैसे ये सब काम करती हूँ, तो उसके लिए आप तारा मधु डायरीज को भी विजिट करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आज ना गाइस मैं आपको व्रत में खाने वाली जो सिंघाड़े के आटे की टिक्की होती है वो बनाना सिखाऊंगी, एकदम कम घी तेल। और अभी जो नवरात्रे गए हैं ना, उसमें सप्तमी के फास्ट के दिन मैंने इसे बनाया था, तो सोचा आपके साथ इसे भी शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिंघाड़े के आटे में ना दो उबले आलू अच्छे से मैश करके मिक्स कर लिए हैं, थोड़ा सा सेंधा नमक, काली मिर्ची और हरी मिर्ची कट करके रखी है। और अब ना मैं इसकी राउंड राउंड इस तरीके से ये टिक्की बना रही हूँ और अपने एयर फ्रायर की जो बास्केट है उसमें इसे प्लेस कर रही हूँ। तो आप भी अगर व्रत वगैरह रखते हैं और फलाहार आप बनाते हैं और कम घी तेल खाना चाहते हैं उस दिन तो आप ये मेथड मेरा ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए तो सारी मैंने टिक्की बना दी है, थोड़ा सा बच गया था तो मैंने लंबा सा एक टिक्की बनाया देखिए, ताकि बीच में मैं इस बास्केट में से प्लेस कर सकूँ। और अब मैं ना शुद्ध देसी घी लूँगी फ्रेंड्स, और हल्का हल्का स्पून की मदद से इन टिक्की के ऊपर घी लगा दूँगी। आप ब्रश की मदद भी ले सकते हैं और ऑयल से भी कर सकते हैं, मैंने घी यूज किया है। और अब मैं इसे अपने अगारों के एयर फ्रायर में 15 से 20 मिनट के अंदर इन टिक्की को कुक कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक मेश ट्रे रखी है और उसके ऊपर ये बास्केट रख दिया। अब एयर फ्रायर को बंद करके स्टार्ट करेंगे। टेम्परेचर आप यहाँ पर 200 दे दीजिएगा और टाइमर में मैं 15 मिनट्स दे रही हूँ और इसे स्टार्ट कर दूंगी। 15 मिनट के बाद जब ये बंद हो जाएगा तब हम एक बार इसे निकालेंगे बाहर और जितनी भी टिक्की हैं उनको फ्लिप कर देंगे ताकि वो दोनों साइड से ही अच्छी करारी और कुरकुरी हो जाए। ये देखिए हल्का हल्का कलर आ गया है। अभी फ्लिप करने से दोनों ही तरफ अच्छा सा कलर आ जाएगा और चाहे तो थोड़ा सा घी इनके ऊपर फिर से लगा सकते हैं। और इस बार मैं इसे केवल 10 मिनट के लिए ही कुक करूंगी। तो आप भी ये जरूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। मैं तो व्रत वगैरह में जब मेरे पास टाइम होता है तो ये जरूर बना करके खाती हूँ। और इस एयर फ्रायर के अंदर फ्रेंड्स ये बिल्कुल झटपट से बहुत ही कम घी तेल के साथ बन करके रेडी भी हो जाती है और बहुत ज्यादा झंझट भी नहीं पड़ता है तलने का और डीप फ्राई करने का। तो देखिए क्रिस्पी करारी सिंघाड़े की जो फलाहारी टिक्की होती है वो बन करके रेडी है। और मैं इसको आवाज भी आपको सुनाती हूँ। ये देखिए आवाज से आपको अंदाजा लग रहा होगा कि कितनी करारी और कुरकुरी ये बन करके रेडी हुई है। और फ्रेंड्स व्रत में हल्का सा एक टाइम नमक भी खाने का मन करता है तो उस समय आप इसे बना करके ट्राई कर सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरीके की ऑयल फ्री टिक्की खाना पसंद करते हैं, फलहारी की या नॉर्मल ऐसी डेली स्नैक्स बनाना भी, तो आप इस एयर फ्रायर को परचेज कर सकते हैं। इसका ऑनलाइन परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया सा सीखने के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.